सन्विम सन सिटी में बुद्वार को अत्याधूनिक सुविधा से युक्त खेल परिसर अप्टेमस का भवी उद्खाटन किया गया। कारिकरम के शुरुबात नए इंडोर खेल परिसर अप्टेमस में सभी आमत्वित लोगों की स्वागत की साथ हुआ। खेल परिसर अप्टेमस में तीन बैडमिंटन कोट, एक विशाल बास्केटबाल कोट और एक अच्छी तरह से सुसजित जीन शामल है। प्लेरक मंत्र से सची एक शाकी का अनावरण कर कारिकरमस्थल का उधगाटन किया। उधगाटन के बाद सम्मानित अतीतियों और गर्माने विक्तियों ने बैडमिंटन और बास्केटबाल की रुमान्चक मैत्रिपूर्ण मैचों का अनंद लिया। शात्रों की जीवन्त उर्जा ने मैधान को रुमान्चित कर दिया। जिससे सभी अतीतियों और उपस्तित लोगों ने सनाना की और करतल धुनी कर उनका उत्सावर्दन किया। इस उसर पर संभीम ग्रामेड स्कूल की कक्षाओं में वर्चूल असिस्टन तक्निक एलेक्सा का उपहार देकर आटी फिशन इंटेलिजन्स की शुरुवात की गई। जिससे शात्रों को सीखने की प्रक्रिया में मदद मिलेगी। तदो परांथ प्रेस कांफरेंस में डॉक्टर दीपक मधोक ने समगरेविकास को बढ़ावा देने के लिए संभीम संसिटी में खेल और सिक्षा दिनों को अभिन भूमिका पर जोड़ दिया। उन्होंने संभीम एंसिटी की बोर्डिंग सुविधा पर प्रकाश डाला जो 600 शात्रों के साथ पूरी उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा स्कूल शात्रावास है। उन्होंने यह अभी बताया कि इसके डे स्कूल के शात्र बोर्डिंग शात्रों की तरह ही परिसर की सभी सुविधाओं का लाब उठाते हैं। संबिम समोकी निदेशी का भारती मधोक ने आप्टिमस को उनके समगर सिक्षा द्रिश्णी कोड के प्रमाण के रूप में देखते हुए सिक्षा और खेल दोनों में उतकृष्टता के लिए संबिम की प्रतिवधता दोराई। श्रीमती मधोक ने बताया कि संबिम संसिटी का 65 एकड का परिसर सभी विस्व अस्तरिय सुविधाओं से सुसजित है। संबिम संसिटी में ऑप्टिमस स्पोर्ट्स एरेना एक क्रिडास्थल का मिशाल क्रिडास्थल का इसमें करीब 22,000 स्क्वेर फिट में बास्केटबॉल नाड्मिंटन गोगा जिन के इंडोर कोट है उसका गाटन हुआ है। आप्टिमस में बच्चों के खेलों को और खेल प्रतिस परदाओं को बहुत अच्छी एक दिशा मिलेगी। और मैं समझता हूँ कि इस पूरे छेत्र में इस तरह का वर्ल्ट क्लास परसेडिटी पहने बार हो रहा है। जिसमें अंतर राष्ट्री राष्ट्री तरके खेलों का अधिक किया जाएगा। मैंट्विंटन का, आस्किबॉल का। और आज इसका उठाटन हुआ है। इस प्रकार इसके फ्लोरिंग, इसके इसके सारी एक्प्मेंट्स पूरे वर्ल्ट स्कैंडर्ड के हैं। Sunbeam Sun City में सारी सुधाएं हैं, यहाँ पे स्टेडियम हैं, फुटबॉल के फिल्ड्स हैं, स्केटिंग ड्राउंड्स हैं, बैड्मिंटन के एक और पोर्ट हैं इंडोर, स्विमिंग पूल है। और सबसे बड़ी बात है कि यहां के बच्चों को खेलों के प्रती उनकी बहुत अच्छी डेबल टैनिस में चैंपियन हैं, बास्की डॉल में चैंपियन हैं, एथलेटिक्स में सबसे अच्छा आते हैं। तो पढ़ाई में टॉप करते ही हैं इस विद्याले को पिछले 8 वर्षों से उत्यापद्ध का नंबर और राफ्टन स्थान बिला है। और बोडिंग के स्कूलों में प्रत राफ्टन dalggy में नाते ने आते लाज़न द्यां है। इन पर यहां पर जो डेरी है और उसको भी प्रथम दिया है पूरे उत्रप्रदेश में वह बच्चों के दूद के लिए यहां की डेरी बहुत अच्छी है और एक ग्रामिल स्कूल है जो निशुल शिक्षा देता है